हेलो दोस्तों, welcome to my channel plants और gardening में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो आज मैं अपने गार्डन में आप लोगों को लेकर आई हूँ और बहुत ही अच्छा टॉपिक लेकर आई हूँ ताकि आप लोग जो है वो चीज़ें कर सकें। जैसा कि जानते हैं कि mansoon का समय चल रहा है, अभी तो मतलब रेगुलर ही बारिश नहीं हो रही है, कभी कभार हो जाती है, लेकिन उसके पहले हमें अपने गार्डन में क्या क्या तैयारियां करनी पड़ती हैं वो चीज़ें आज मैं बताऊंगी भी और आप लोगों को जानकारियाँ भी दूंगी कि इस mansoon में आप लोग बहुत सारी चीज़ें अपने गार्डन में कर सकते हैं। गार्डन को कैसे तैयार करना है mansoon के लिए वो भी मैं आज आप लोगों को बताऊंगी। तो मेरे गार्डन में आप लोग देख सकते हैं कि प्लांट इस समय काफ़ी अच्छे हो गए हैं क्योंकि आ, मतलब गैपिंग कर कर के बारिश हो रही तब भी प्लांट ठीक है, हल्का सा मौसम बारिश वाला तब भी बना रहता है। और प्लांटों में जब हल्का सा मॉइस्चर होता है, जब वो हल्की हल्की सी सनलाइट पाते हैं तब बहुत अच्छी ग्रोथ करते हैं। इधर मेरे सारे प्लांट आप देख सकते हो कितनी अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं, हालांकि ये सारे प्लांट मेरे कटिंग से तैयार किए हुए हैं। और इधर गमले हैं और इधर भी सब प्लांट रखे हुए हैं, काफ़ी हेल्दी प्लांट हैं, काफ़ी अच्छे हो गए हैं। तो आज मैं आप लोगों से बात करने वाली हूँ कि अपने गार्डन को mansoon के लिए कैसे तैयार करना है, क्या-क्या चीज़ें अपने गार्डन में करना है। बहुत सारी दोस्तों ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमें अपने गार्डन में करनी पड़ती हैं, चाहे वो प्रूनिंग का हो, रिपोर्टिंग का हो, या कटिंग का हो, या फिर जो है न्यू प्लांट ला के रखने का हो, बहुत सारे काम होते हैं। तो अपने गार्डन को कैसे तैयार करना है वो मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ। तो चलिए बताती हूँ। सबसे पहले अपने गार्डन को जो भी प्लांट हमारे मर रहे थे, जो भी प्लांट हमारे ग्रोथ नहीं कर रहे थे, जो भी प्लांट हमारे बहुत ही शौक में थे, तो क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी से ये इस mansoon में आते हैं, तो उन प्लांटों को हमें रेडी करना है नई ग्रोथ के लिए। तो उनकी हल्की हल्की सी प्रूनिंग करना है उनको, ताकि जो है हल्का सा जो है स्पेस मिले अच्छी ग्रोथ के लिए। अगर मरी जैसे सूख गया है प्लांट, कोई ग्रोथ नहीं कर रहा है, उसकी प्रूनिंग कर देंगे तो वो और ज़्यादा अच्छी ग्रोथ करेगा। क्योंकि जो है अगर प्लांट ग्रोथ नहीं कर रहा है तो एक सही समय यही होता है जो mansoon आने वाला है, उसमें चाहे जितना ख़राब प्लांट हो, चाहे जितना जो है प्लांट मर रहा हो, टहनियाँ सूख रही हों, वो ग्रोथ नहीं कर रहा हो, तो ये सही समय होता है कि हमें उसे पहले से थोड़ा सा रेडी करके रखना पड़ता है ताकि वो आने वाले समय में, आने वाले mansoon में वो अच्छी ग्रोथ कर सके। सबसे पहला काम आपको यही करना है, जो प्लांट हमारे सूख गए हैं उनको रेडी करना है। कैसे करना है, उसकी हल्की हल्की प्रूनिंग कर देना है और उसको थोड़ा सा ओपन एरिया में रखना जहाँ पे बारिश का पानी उसे डायरेक्ट मिले।
दूसरा काम क्या करना है आपको गार्डन में, जो भी आपने कटिंग लगाई है, जो भी आपने समर सीजन में कटिंग लगाई है, जो शेडी एरिया में रखी है, उनको आप लोग वो भी बाहर निकाल के रखना है। बाहर मतलब जो है आपको ओपन एरिया में रखना है, जहाँ पे बारिश का पानी उसको डायरेक्ट मिल सके। जो भी प्लांट आपने शेडी एरिया में रखा है, चाहे वो गुलाब के हों, चाहे हिबिस्कस के हों, चाहे कटिंग के हों, चाहे कोई भी प्लांट हो, ऑल टोटल प्लांट आपको बाहर रखने हैं निकाल के। शेडी एरिया में या अंदर इंडोर कोई भी प्लांट आपको नहीं रखना है। इंडोर प्लांट भी आपको बाहर निकाल के रखना है। जिन लोगों ने इंडोर प्लांट आपको आपने अंदर रखे हैं, मतलब घर के अंदर रखे हैं, उनको भी बाहर निकाल के रखना है। आपको सारे प्लांट बाहर निकाल के रख देने हैं, चाहे वो इंडोर हो और चाहे शेडी एरिया में रखे हों, सारे प्लांट आपको बाहर रखने हैं। तीसरा जो काम आपको करना है, जो भी अडेनियम के जो भी प्लांट जो कटिंग से तैयार किए हुए हैं वो आपको बाहर नहीं रखना है, क्योंकि उसमें रूट्स नहीं होती हैं तो वो बाहर थोड़ा रखने में दिक्कत होएगी, तो वो चीज़ें आपको बाहर नहीं रखनी है। और ये काम करना है। और चौथा काम करना है मिट्टी। जैसे ये मिट्टी आप देख रहे हो सामने रखी है, मैंने पहले ही तैयार करके रख लिया था, इस पे मैंने वीडियो भी बनाया था, आप लोगों को दिखाया था। तो ये मिट्टी मैंने थोड़ी सी निकाल के रख लिया था। तो इसको मैंने क्यों रखा था, ताकि मुझे कटिंग लगाने में आसानी हो सके, कटिंग लगाने के लिए उस समय मुझे मिट्टी तैयार करना ना पड़े। तो चौथा काम आपको करना है गार्डन में मिट्टी तैयार करना। मिट्टी में आपको एक भाग गार्डन सॉइल लेना है, गोबर की खाद लेना है, राइस खाद के लेना है, ये सारी चीज़ें मिला के, जो भी चीज़ें मैं बताती हूँ वो सारी चीज़ें मिला के आपको अपने गार्डन में रखना है, ताकि कटिंग लगाते समय आपको जो है कोई दिक्कत ना हो, कटिंग आसानी से लग जाए। और पांचवा काम आपको क्या करना है, नए पॉट लाने हैं। थोड़े से नए पॉट आपको ज़रूरत अगर हो रिपोर्टिंग के लिए तो वो आप ला सकते हो। रिपोर्टिंग करने का सही समय यही होता है दोस्तों। अपने गार्डन में बहुत सारे प्लांट ऐसे होते हैं, देखिए यहाँ पे सब मेरी कटिंग रखी हुई है जो मुझे रिपोर्टिंग करना है, और मैंने कुछ पॉट छोटे-छोटे भी तैयार करके रखे हैं जो कटिंग लगाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत होते हैं। और ये प्लांट मेरे रिपोर्टिंग के हैं जो मैंने अभी कुछ दिन पहले ही रिपोर्टिंग किया था। ये रिपोर्टिंग का बहुत अच्छा समय चल रहा है। तो पॉट आप अपने हिसाब से ले लीजिए, जैसे आपको ज़रूरत हो, जैसे छोटा है बड़ा है। मिट्टी का ही गमला ज़्यादा बेस्ट होता है प्लांटों के लिए, तो मिट्टी का गमला ज़रूर लाइए आप लोग। मिट्टी के गमले में रिपोर्टिंग करेंगे तो वो थोड़ा ठंडे भी रहते, एयर सर्कुलेशन उसका ज़्यादा अच्छा होता है। प्लास्टिक का गमला तो मैं नहीं ज़्यादा कहूँगी, क्योंकि प्लास्टिक वैसे भी गर्म होती है, हीट करती है, तो उसमें जड़ें ख़राब हो जाती है। ये छोटा सा पॉट आप देख रहे हो, ये कटिंग लगाने के लिए सबसे बेस्ट होता है। इस तरह की अगर पॉट लाएंगे ये बाज़ार में, मार्केट में बहुत सस्ते मिल जाते हैं, लमसम दस पंद्रह रुपए का। अगर नहीं लाना है तो ये मिट्टी का गमला आप देख रहे हो, छोटा सा मिट्टी का गमला है, ये भी आप ला सकते हो। ये भी ज़्यादा महंगा नहीं, बीस से पच्चीस रुपये का मिलता है। अगर ये भी नहीं लाना चाहते हो तो इस तरह से डिब्बे के पॉट बना लीजिए। देखिए डिब्बे के पॉट ये रखे हुए हैं और काफ़ी सुंदर लग रहे हैं। तो ये घर में जो बेकार चीज़ें पड़ी होती हैं उनसे भी पॉट बन जाते हैं। मैं तो सभी चीज़ों का बना लेती हूँ, चाहे डिब्बे का हो चाहे जो भी हो। और यहाँ पे ये देखिए ब्लैक कलर के जो आपको पॉट दिख रहे हैं ये भी प्लास्टिक के हैं। मैंने इसको इसलिए यूज़ किया है क्योंकि इस समय मौसम थोड़ा ठंडा है, तो इसमें हिबिस्कस का मैंने प्लांट अभी लगा दिया है रिपोर्टिंग करके। फिर देखती हूँ जैसे जैसे ग्रोथ करेगा मैं इनको मिट्टी के गमले में ही लगाऊंगी। और इधर आप देख सकते हो मेरे जो प्लांट है मैंने कटिंग से ही तैयार किया, काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं। और ये मैंने बाद में मिट्टी के गमले में शिफ्ट कर दिया था। तो पॉट आपको लाना है, आप चाहे जो भी लाइए। ये देखिए मैंने इधर भी कलेक्शन रखा है, छोटे छोटे पॉट हैं। मैं जो भी पॉट पाती हूँ, चाहे वो डिब्बे का हो, चाहे वो गमला हो, चाहे वो प्लास्टिक का हो, कटिंग लगाने के लिए सभी पॉट अच्छे होते हैं, क्योंकि कटिंग ऐसे समय लगाई जाती है। आप गर्मी में प्लास्टिक में लगा दोगे तो वो ज़्यादा सही नहीं होता है, ना ही तो उसमें रूट रूट्स डेवलप होंगी और ना ही वो प्लांट हमारा चलेगा। इसलिए कोशिश आप लोग यही करिए कि आ, मतलब मिट्टी का ही गमला आप जो है रिपोर्टिंग के लिए ख़रीद के लाइए। मैं तो जो भी पाती हूँ उसी में लगा देती हूँ, कोई <laughs> इशू नहीं है उसका मुझे। और मैं ऐसे टाइम पे ही लगाती हूँ ताकि जो उसकी ग्रोथ अच्छी हो सके। तो इधर मेरे सारे प्लांट लमसम जो है, मैं कभी-कभी क्या करती हूँ इस तरह के पॉट भी ले आती हूँ कटिंग लगाने के लिए। ये सेलो पॉट होते हैं, प्लास्टिक के होते हैं, लेकिन इसमें भी कटिंग बहुत अच्छी चल जाती है। कभी-कभी गर्मियों में नहीं चलती है, इसमें गर्मियों में अगर कटिंग लगा दिया तो नहीं चलेगी, फेल हो जाएगी तुरंत। हमने लगा के देखा है ना, इसलिए मुझे पता है। तो इधर सब देखिए कटिंग से लगे हुए प्लांट हैं और सभी जो है यही पॉट हैं जो घर में डिब्बे होते हैं या छोटे से दस पंद्रह रुपए के जो गमले मिलते हैं छोटे छोटे से, वो भी मैं ले आती हूँ। ये देखिए मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए ये गमला जो है छोटा सा है और बहुत ही छोटा है, कटिंग लगाने के लिए सही है। ये मुझे पंद्रह रुपए का मिला था, जो जहाँ पे गमले मिलते हैं। कभी-कभी ये डिस्पोजल का गिलास भी मैं यूज़ कर लेती हूँ। और ये देखिए इसमें रूट्स पता चल जाती हैं, निकला है कि नहीं निकली हैं, या फिर ये प्लांट हमारा चल पाएगा या नहीं चल पाएगा। ये सारी चीज़ें ऐसे जैसे ग्लास होते हैं बड़े-बड़े से, तो उसमें दिख जाता है। अब मैं एक चीज़ और दिखाती हूँ आपको।
अभी मैं दिखाती हूँ यहाँ पे ये वाला ये वाला क्रोटोन का प्लांट है। देखिए मैंने जो पानी वाली बोतल आती है जिसमें पानी मिलता है बाज़ारों में, तो वो बोतल काट के मैंने इसको लगाया था। इसमें रूट्स भी निकल आई हैं और ये देखिए ये भी ग्लास में मैंने लगाया है और इसमें भी रूट्स आ गई हैं। ये बड़ा वाला मोगरा है, उसकी कटिंग मैंने लगाई थी। और ये भी क्रोटोन का है, ये तो मैंने जो है कोल्ड ड्रिंक की जो बोतलें आती हैं उसको मैंने काट के लगाया था। आप लोग देख सकते हो, इस पर मैंने वीडियो भी डाला था। ये भी मैंने है कटिंग से ही तैयार किया है। तो आप लोग इस तरह से भी छोटे-छोटे से पॉट को रेडी कर सकते हो मानसून में अपने गार्डन में कि कटिंग काटिए और लगा दीजिए। ये वाला पॉट मैं ख़रीद के लाई थी, ये मुझे मिला था बीस रुपए का और काफ़ी अच्छा होता है, छोटे प्लांट लग जाते हैं। ये देखिए ये भी गुड़हल का पेड़ लगा हुआ छोटा सा, ये भी डिब्बे का काट के बनाया था, ये भी कोल्ड ड्रिंक की बोतल का ही बना है। तो इस तरह से भी आप, कहने का मतलब यही है। और देखिए कितना अच्छा ग्रोथ भी कर रहा है, ये बहुत ही अच्छा ग्रोथ कर रहा है। तो कहने का मतलब मेरा ये है कि आप छोटे-छोटे पॉट जो घर में बेकार चीज़ें पड़ी होती हैं उससे भी छोटे-छोटे पॉट आप यूज़ करके तैयार कर सकते हो। कैसे तैयार करना है उस पर भी मैं अलग वीडियो डालूंगी। आपको घर की जो वेस्ट चीज़ें होती हैं उससे भी अपने गार्डन में बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से उसको gardening में यूज़ कर सकते हो। जो बड़े पेड़ होते हैं उनको रिपोर्टिंग करने के लिए, जैसे देखिए इधर हमारे प्लांट रखे हुए सेलो पॉट, देखिए आपको दिखाती हूँ मैं। ये देखिए यहाँ पे गुलदावरी लगा हुआ, जो अभी मैं बात कर रही थी, गुलदावरी की कटिंग मैंने लगाई है सेलो पॉट में। और मेरे पास एक मिट्टी का भी था, ये देखिए इस पर मैंने वीडियो डाला था, कटिंग लगाया था, ये भी यूज़ कर, इस तरह से भी आप लगा सकते हो। और इधर जो कनेर के प्लांट है, जैसे कि ये दिख रहे हैं आपको बड़े-बड़े, तो वो गमले में शिफ्ट करने के लिए आपको मिट्टी का ही गमला यूज़ करना पड़ेगा। ये प्लांट मैंने पिछले साल कटिंग से तैयार किया था, आप देख सकते हो कितनी अच्छी इसकी ग्रोथ हो रही है इस सीज़न में, क्योंकि मानसून आ गया, अब हल्की हल्की आए दिन बारिश होगी तो प्लांट बहुत अच्छे हो जाते। देखिए इसको भी मैंने ब्लैक कलर के पॉट में ही शिफ्ट किया। ये सब इसलिए अभी मैंने कर दिया है क्योंकि अभी गमले मिट्टी के हैं नहीं, तो मैंने इनको अभी ऐसे ही शिफ्ट कर दिया है। इधर भी जो है मैंने कटिंग से तैयार किया था, सारे प्लांट इधर कटिंग के रखे हुए हैं, छोटे-छोटे पॉट में है। जैसे पॉट मिले आपको, जो भी मिले आप तैयार कर सकते हो। ये काम भी आपको करना है, पॉट लाने हैं, चाहे बड़े पॉट ला सकते हैं, छोटे पॉट भी ला सकते हैं। इस तरह से अपने गार्डन को भी तैयार कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें होती हैं कटिंग लगाते समय जो है, ये देखिए अब ये कफ मेरे पास बेकार पड़ा था, मैंने छेद कर दिया, इसमें मैंने येलो बेल की कटिंग लगा दिया। इसको भी मैंने दिखाया था, गार्डन अपडेट में दिखाया था कि कैसे इसको मैंने, तो ये टूटी पड़ी थी, मैंने वही लगा दिया था पत्ते हटा के, तो काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर रही। तो इस तरह से भी पॉट आप लोग ले सकते हो। ये देखिए मैं दिखाती हूँ आपको, ये ग्रोथ कर रही है, इसकी कंडीशन बता रही कि ये लग गई है।
तो इस तरह से भी आप तैयार कर सकते हो अपने मतलब गार्डन को मानसून के लिए। कुछ प्लांट दोस्तों ऐसे होते हैं जो हमारे गार्डन में जिनको रिपोर्टिंग करना बहुत ज़रूरी होता है और उन उन प्लांटों के लिए हमें क्या करना है, जैसे कि जो है बड़े छोटे प्लांट होते, छोटे गमले में लगे रहते हैं तो ये सबसे अच्छा समय होता है कि आप लोग अपने गार्डन में जो भी प्लांट है रिपोर्टिंग करने वाले, वो सारे इसी सीज़न में कर दीजिए, क्योंकि ये सबसे अच्छा समय होता है हमारे गार्डन में रिपोर्टिंग करने का। कुछ पॉट ऐसे भी दोस्तों मिट्टी भर के तैयार कर लीजिए, जैसे कि ये मैंने रखा है, देख सकते हैं आप मेरे सामने, ये तीन पॉट मैंने ऐसे तैयार किए हैं कि जैसे कि इसमें जो है कलमें लगाई जाए। एक पॉट में बहुत सारी कलमें लगा सकते हैं, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। इधर भी मैं दिखाती हूँ छोटे छोटे से पॉट है जो खाली पड़े हैं, जिसमें कटिंग लगाई थी, फेल हो गई, गर्मियों में नहीं चली। अभी और ये डिस्पोजल के गिलास है जिसमें मैंने कटिंग लगाई थी, वो नहीं चली। और क्या तैयारियाँ करनी जो सबसे मेन है वो दिखाती हूँ। ये है गार्डन के लिए जो भी प्लांट हमारे मर रहे हैं, जिनको खाद की ज़्यादा ज़रूरत है, तो ये है रूटीन हार्मोन्स पाउडर है, काफ़ी अच्छा होता है।
हाँ।
मैं दिखाती हूँ, एप्सम सॉल्ट है ये वाला, और ये डीएपी है, ये देखिए ये ब्राउन वाली डीएपी आती वो है।
सेक दो।
ये एप्सम सॉल्ट इस कंपनी का आप लोग लाइएगा, काफ़ी अच्छा होता है। और ये पोटास है, पोटास भी काफ़ी अच्छा होता है ये वाला। पोटास में दो, दो तीन तरह का पोटास आता है, एक दाने वाला आता है, एक ये आता है, एक वाइट कलर का आता है। तो इस तरह से आप लोग ला के रख सकते हो ताकि आपको बारिश के समय जाना ना पड़े। सबसे इम्पोर्टेंट फंगी साइड होता है, तो फंगी साइड भी आप लोग इसी मौसम में ला के रख सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आपको इसी मानसून के पहले लाना है और रखना अपने गार्डन में। तो इस तरह से आप लोग अपने गार्डन को तैयार कर सकते हो। तो आज का वीडियो मैं यहीं रोकती हूँ। कैसा लगा मेरा वीडियो? अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तों। तो चलती हूँ, मिलती हूँ अगले वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ, कोई नया टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए आप लोग अपना बहुत सारा ध्यान रखिए, बहुत सारा ख्याल रखिए। तो ओके फ्रेंड्स, बाय।